Hello students, class 7 science का आज हम चैप्टर नंबर 16 करेंगे, जिसका नाम है water a precious resource, जल एक बहुमूल्य संसाधन। और हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम्स के लिए हम साथ साथ इस चैप्टर को देखेंगे। यहाँ आज हम इस चैप्टर को समझेंगे और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम इसके एक्सरसाइज करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो चैप्टर का नाम है water a precious resource, जल एक बहुमूल्य संसाधन। तो पानी जो है एक बहुमूल्य संसाधन है, बहुत प्रीशियस है हमारे लिए। हम जानते हैं कि पानी के बिना हम जिंदा नहीं रह सकते, लेकिन उसके साथ साथ ही इसको बहुमूल्य इसलिए भी कह रहे हैं क्योंकि इसकी कमी भी बहुत ज़्यादा है। सबको पूरा पूरा नहीं मिलता है जितनी ज़रूरत होती है। इसी कमी को दूर करने के लिए और जो लोग इसको वेस्ट करते हैं उसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 22 मार्च को, 22 मार्च को वर्ल्ड वाटर डे मनाया जाता है, विश्व जल दिवस। और उसमें आप लोगों ने भी कॉम्पिटिशन्स वगैरह में पार्टिसिपेट किया होगा, उसमें स्लोगन्स वगैरह बनाए जाते हैं, पोस्टर्स बनाए जाते हैं, जैसे कि यहाँ सामने आप देख सकते हैं। और एक ये काफ़ी फेमस स्लोगन है, जल है तो कल है। इसका सिंपल सा मतलब है कि पानी है तभी हमारा फ्यूचर है। अगर वाटर ही नहीं होगा तो फ्यूचर भी नहीं होगा हमारा, हम जिंदा नहीं रह पाएंगे तो फ्यूचर में क्या करेंगे। तो इस तरह से हमें जो है पानी को बचाना ज़रूरी है, इसकी हर बूंद बचाएं हम बोलते हैं, नल खुला नहीं छोड़ना चाहिए। तो ये हम यहाँ पर बात कर रहे हैं और पानी को बचाना है और हमने किस किस तरीके से हम बचा सकते हैं वही इस चैप्टर में हम देखेंगे। तो सबसे पहले यही देखेंगे कि ये जो हम बात कर रहे हैं ये क्यों बात कर रहे हैं, क्यों इतनी कमी है, कहाँ कमी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि कई जगह इतनी कमी है पानी की कि उन्हें पानी मिलता नहीं है, लंबी लंबी लाइनों में लगना पड़ता है तब जाकर उनको एक बाल्टी पानी मिल पाता है। इंडिया में बहुत जगह ऐसी हैं जहाँ पर बहुत सूखा पड़ता है, पानी की बहुत कमी हो जाती है। दुनिया के अलग अलग देशों में ऐसा होता है कि पानी भरने के लिए दूर दूर तक जाना पड़ता है लोगों को। तो पूरी दुनिया में पानी जो है वो सबको पूरा नहीं मिल पाता है। तो यही जो है इसे ही हम पानी की कमी या वाटर क्राइसिस कहते हैं। और इसी प्रॉब्लम को सुलझाने के लिए हम इस चैप्टर में थोड़ा सा देखेंगे कि हम अपने लेवल पर क्या क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो यही समझते हैं कि इतनी कमी है क्यों। तो उसके लिए अगर हम अपनी अर्थ को देखें, पृथ्वी को देखें, तो जब इसको स्पेस से देखते हैं, अंतरिक्ष से, तो ये नीले रंग की नज़र आती है। और ये जितना भी नीला हिस्सा है ये नीला पानी है। और आप देख रहे हैं कि धरती का बहुत ज़्यादा हिस्सा पानी ही है, ज़मीन बहुत कम है, पानी बहुत ज़्यादा है, लगभग 71%, 71% पानी है। फिर भी इतनी कमी क्यों है? इतना ज़्यादा पानी होने के बाद भी इतनी कमी क्यों है? तो ये जो पानी है ये है तो बहुत ज़्यादा, लेकिन हमारे पास अवेलेबल कितना है, जो हम बोलते हैं फ्रेश वाटर, ताज़ा जल बोलते हैं, पीने लायक पानी, वो कितना है हमारे पास। तो वो देखें अगर हम, तो उसके लिए हम ये एक्टिविटी कर सकते हैं कि ये एक बकेट लें, बाल्टी 20 लीटर के लगभग होती है, जो मीडियम साइज़ की बाल्टी होती है, तो उसमें हम पानी ले लें भर के। तो ये जो पानी है ये है, इसको हम ऐसा माने कि ये पूरी जो हमारी अर्थ है, धरती है, इस पर जितना भी पानी है सारा ये है अगर।
तो उसका कितना हिस्सा हमें पीने के लिए मिल सकता है, तो वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो ये पूरी बकेट को हम समझते हैं कि ये पूरी धरती पर जितना भी पानी है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। अब क्या करें कि अब इसमें से जो है आधा मग पानी ले लें। आधा मग मतलब लगभग आधा लीटर, 1 लीटर के लगभग होता है एक मीडियम साइज़ का मग। तो उसमें आधा मग पानी ले लें। यहाँ पर अगर आपको करना है तो स्पून से नाप कर करने के लिए कह रहे हैं यहाँ पर, तो 5 ml का एक स्पून लें लगभग, उससे 100 बार इसमें डालें बाल्टी से, तो लगभग हमने आधा लीटर ये पानी निकाल लिया। तो ये जो हमने निकाला पूरी बाल्टी में से आधा मग पानी, ये है जो टोटल फ्रेश वाटर है पूरी धरती पे, फ्रेश वाटर, ताज़ा पानी जो पीने लायक है। और बाकी का सारा का सारा जो है वो समुद्रों में है, ओशंस में है, जो खारा है उसे पी नहीं सकते, वो इस्तेमाल के लायक नहीं है। तो बाल्टी में जो बाकी बचा 19.5 लीटर, 19.5 लीटर, वो तो है ही नहीं हमारे काम का। तो इतना सा पानी पूरी धरती में से जितना पानी है उसमें से इतना सा पानी जो है वो पीने लायक है, लेकिन वो भी हमारे पास अवेलेबल नहीं है। उसमें से भी हम लगभग 150 ml पानी, एक छोटा गिलास इस तरह का मीडियम साइज़ का गिलास, उसमें इसमें से मग में से इसमें निकालें तो वो पानी जो है ये है वो जो ज़मीन के अंदर है, groundwater है, ये भौमजल कहते हैं या groundwater कहते हैं। ये पानी ज़मीन के अंदर है जो हम हैंड पंप से, कुओं से निकालते हैं। और जो बाकी बचा पानी इसमें मग में, वो भी फ्रेश वाटर है, लेकिन वो जमा हुआ है आइस कैप्स में, आइस और स्नो की फॉर्म में। तो नॉर्थ पोल साउथ पोल हमारी धरती के दो हिस्से हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा बर्फ़ है, तो वो वहाँ पर जमा हुआ है, इतना ज़्यादा है वहाँ पर, काफ़ी ज़्यादा, जैसे आप देख रहे हैं इतना सारा है, उसमें से सिर्फ एक गिलास है जो हमारे पास अवेलेबल है। तो ये है बहुत सारा, लेकिन ये हमारे पास अवेलेबल नहीं है, ये जमा हुआ है, पहाड़ों पर है या फिर नॉर्थ पोल और साउथ पोल पर है। तो अब ये आया एक गिलास, इसमें जो आया ये वाला हमारे पास, ये आ गया लगभग जो हमारे पास groundwater है, groundwater ज़मीन पर। उसके बाद इसमें से भी हम इतना सा पानी लें, ये एक चम्मच का भी 1/4 क्वार्टर, 1/4 हिस्सा, तो इतना सा पानी है जो हमारे पास नदियों झीलों में है, तालाबों में है, जो हमें मिलता है, अवेलेबल है हमारे लिए पीने के लिए, इस्तेमाल करने के लिए। बाकी जो बचा इसमें ग्लास में वो ज़मीन के अंदर है, जिसे हम groundwater कह रहे हैं। तो अगर पूरी बकेट ये पूरी धरती के पानी को दिखा रही है, तो इतना सा एक चम्मच का भी फोर्थ पार्ट, इतना सा पानी है जो हमारे पास अवेलेबल है पीने के लिए, फ्रेश वाटर। तो अब आप सोच सकते हैं इसलिए पानी की इतनी कमी हो रही है।
तो अब ये हम जो पानी है ये भी कहीं बाहर से नहीं आता, जितना पूरे धरती में हज़ारों साल पहले था उतना ही पानी आज है। वो पानी बस घूमता रहता है, जिसे हम बोलते हैं water cycle या जल चक्र। तो ये क्या चीज़ है इसको समझ लेते हैं। तो उसके लिए ये यहाँ पर इस फिगर को देख सकते हैं हम, ये आपकी बुक में ही है और यहाँ कुछ पॉइंट्स नंबर ये लिखे हुए हैं 1 2 3 4 5 6 7, इनके नाम भी लिखने के लिए आपको कहा गया है, ये आपकी बुक में ही है, तो इसको भी हम करेंगे। तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि पानी पूरा जो है कैसे वो एक साइकिल में, एक चक्र के रूप में घूमता है। तो होता क्या है कि जो भी ज़मीन पर पानी है, नदियों में, झीलों में, तालाबों में, समुद्र में, ओशन में, तो वो पानी गर्म होकर उससे वेपर्स बनती रहती हैं, वो भाप के रूप में ऊपर उड़ता रहता है। इसके साथ ही साथ जो यहाँ पर आप देख सकते हैं पेड़ पौधे होते हैं, उनकी पत्तियों से भी पानी निकलता है, जिसे हम ट्रांसपीरेशन कहते हैं, वाष्पोत्सर्जन। तो उससे पानी ऊपर जाता है और ऊपर जाकर ये ठंडा होता है। ठंडा होने के बाद ठंडा होकर ये बादल की फॉर्म में बन जाता है। इसको कहते हैं हम कंडेंसेशन, संघनन। तो ये बादल बन गए। बादल जब और ठंडे हो जाते हैं तो उसके बाद ये नीचे बारिश के फॉर्म में गिरने लगता है। बारिश होने को हम कह देते हैं प्रेसिपिटेशन, Science की लैंग्वेज में प्रेसिपिटेशन मतलब बारिश होना, तो हिंदी में इसको वर्षण कहेंगे। जब बारिश नीचे गिरती है तो वही पानी फिर बहता हुआ नदियों नालों में चला जाता है और उसमें से कुछ जो है वो ज़मीन के अंदर भी चला जाता है और फिर ये नीचे जो groundwater है, ज़मीन के अंदर जो पानी होता है उसमें ये मिल जाता है, जिसे हम भौमजल या groundwater कहते हैं। तो इस तरह से ये पूरा साइकिल चलता है और ये हमेशा चलता रहता है और इसी से हमें पानी मिलता है। तो यहाँ पर अगर हम इन पॉइंट्स की बात करें जो लेबल करने हैं हमने नंबर्स, तो नंबर 1 हो गया यहाँ पर ये groundwater, Hindi में आप लिखेंगे भौमजल। उसके बाद नंबर 2 इवेपोरेशन हो रही है, ये ऊपर वाष्पन, वेपर्स बन रही है, भाप। और उसके बाद नंबर 3 है यहाँ पर ये कंडेंसेशन हो रही है, कंडेंसेशन से ये बादल बन रहे हैं। ये यहाँ पर नंबर 4 पे ये क्लाउड्स भी दिखाए हैं, तो यहाँ पर आप क्लाउड्स लिखेंगे, बादल। उसके बाद नंबर 5 यहाँ पर ये पेड़ पौधे जो है उनके पत्तियों से जो पानी निकलता है उसे हम इंग्लिश में कहते हैं ट्रांसपीरेशन, वाष्पोत्सर्जन। तो ये पानी जो है वो वेपर्स की फॉर्म में निकलता है, ये भी बादल बनाने के काम आता है। उसके बाद नंबर 6 की हम बात करें तो ये हो रहा है यहाँ पर इनफिल्ट्रेशन, ज़मीन के अंदर जो पानी जा रहा है जो groundwater में मिल रहा है, भौमजल में, इनफिल्ट्रेशन, हिंदी में इसे कहते हैं अंतःस्यंदन। अंतःस्यंदन ये बुक में लिखा हुआ है वर्ड, वहीं से आपने इसको यहाँ लिख लेना है। उसके बाद नंबर 7 है ये प्रेसिपिटेशन, बारिश जो हो रही है, हिंदी में वर्षण। तो इस तरह से ये पूरा जल चक्र काम करता है। तो जो भी पानी मिलता है वो यहीं से मिलता है और पानी जो है वो तीनों फॉर्म्स में मिलता है, जो सॉलिड, लिक्विड और गैस हैं, ठोस, द्रव और गैस, तीनों रूपों में मिलता है।
तो ठोस में किस तरह से मिलता है, जो सॉलिड हम बात करते हैं वो है आइस या स्नो, बर्फ़ या हिम जो बोलते हैं, तो जमे हुए रूप में मिलता है। ये वेपर्स की फॉर्म में मिलता है, गैस की फॉर्म में, जैसे यहाँ पर हम दिखा रहे हैं, यहाँ पर वाष्प बनती है। और तीसरा जो लिक्विड फॉर्म में जो हम पीते हैं वो तो है ही है द्रव के रूप में। तो इस तरह से हमारे पास ये water cycle चलता है। उसके बाद जो हमने मेन यहाँ पर बात करनी है वो है groundwater, भौमजल, ज़मीन के अंदर का पानी, भौमजल, groundwater. तो उसके लिए भी हम इस डायग्राम में देख सकते हैं। तो ये क्या है groundwater वो हम देखेंगे। जैसे हमने पिछली डायग्राम में भी देखा कि ज़मीन के अंदर जो पानी होता है, जिसे हम हैंड पंप से, कुओं से निकालते हैं, वेल्स से, तो उसे हम भौमजल या groundwater कहते हैं। तो यहाँ पर कुछ वर्ड्स हैं जो हमें याद रखने हैं, उनको हम देख लेते हैं। जो हमने बात की कि बारिश होती है ऊपर से और वो पानी ज़मीन के अंदर जाता है, तो ये जो है यहाँ पर अंदर जो groundwater है उसको रिचार्ज करता है। तो यहाँ पर रिचार्ज ये वर्ड आपने ध्यान रखना है। हिंदी में पुनः पूर्ति, पानी जो हम निकाल रहे हैं वो धीरे धीरे कम हो रहा है, तो कम हो रहा है तो उसको दोबारा पूरा करना है, तो उसको हम वो कहाँ से हो रहा है, वो बारिश से हो रहा है, अंदर जा रहा है मिट्टी के अंदर पानी, तो ये इसे हम कहते हैं रिचार्ज हो रहा है, पुनः पूर्ति हो रही है। और इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, जिस प्रोसेस से ये अंदर जाता है उसे कहते हैं हम अंतःस्यंदन हिंदी में, और इंग्लिश में इनफिल्ट्रेशन। और अंदर जो पानी है वो काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े भंडार हैं उसके, तो बहुत ज़्यादा पानी है अंदर जो चट्टानों के बीच में होता है, उससे हम कहते हैं एक्विफर, एक्विफर, और हिंदी में कहते हैं इसे जलभर। तो अंदर जो पानी का भंडार है ज़मीन के अंदर उसे हम एक्विफर या जलभर कहते हैं। और उसका ऊपर का जो लेवल है उसे हम कहते हैं वाटर टेबल, वाटर टेबल, भौमजल स्तर, जो ऊपर वाला लेवल है। और हम जब खुदाई करते हैं हैंडपंप लगाने के लिए तो वो वाटर टेबल के लगभग ही करते हैं, वाटर टेबल या उससे थोड़ा सा नीचे चले जाते हैं, तो हमें फिर पानी मिलना शुरू हो जाता है। तो इस तरह से हमें यहाँ पर ये groundwater मिलता है। तो ये बारिश हो रही है उससे ये वाटर टेबल जो है ये रिचार्ज होता रहता है, ये groundwater बनता रहता है। और इसमें से ही कुछ पानी जो है वो रिश्ता हुआ अंदर से वो नदी नालों में, झीलों में, तालाबों में जाता है। Hello students, class 7 science का आज हम चैप्टर नंबर 14 करेंगे, जिसका नाम है water a precious resource, जल एक बहुमूल्य संसाधन। और हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम्स के लिए हम साथ साथ इस चैप्टर को देखेंगे। यहाँ आज हम चैप्टर को समझेंगे और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम इसके एक्सरसाइज करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो हम बात करते हैं जब भी पानी की, तो हम बोलते हैं जल है तो कल है, और इसके तो चैप्टर का नाम है water a precious resource, जल एक बहुमूल्य संसाधन। तो पानी जो है एक बहुमूल्य संसाधन है, बहुत प्रीशियस है हमारे लिए। हम जानते हैं कि पानी के बिना, तो उस ज़रूरत को पूरा करने के लिए वो भी जो groundwater है उसका इस्तेमाल करते हैं, जिससे वो कम हो रहा है। एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़, ये थर्ड पॉइंट है, कृषि कार्य, खेती बाड़ी के लिए सिंचाई की जो ज़रूरत पड़ती है, तो बारिश पर डिपेंड रहते हैं ऐसे किसान, लेकिन बारिश पर कितना रहें, बारिश कभी कम होती है कभी ज़्यादा होती है, जहाँ बारिश नहीं होती है वहाँ पर क्या करें, तो वो groundwater जो है उसको निकालते हैं ट्यूबवेल से। ट्यूबवेल लगाते हैं जिसमें मोटर लगती है, पंप लगता है और वो ज़मीन में से पानी निकालते हैं। तो उस वजह से भी वो ज़मीन का पानी जो है groundwater वो कम हो रहा है। नेक्स्ट है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर, जल का वितरण। पूरे जो इंडिया की बात करें या पूरी धरती की बात करें, हम पूरे अर्थ की, पूरे वर्ल्ड की, तो सब जगह बराबर पानी नहीं है। कई जगह बहुत ज़्यादा बारिश होती है, कई जगह बिल्कुल भी बारिश नहीं होती। तो कई जगह साल भर बहुत ज़्यादा पानी अवेलेबल रहता है, कई जगह ऐसी हैं जहाँ साल भर पानी बिल्कुल मिलता ही नहीं है। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो इस दिक्कत को पूरा करने के लिए जो है वो ज़मीन से पानी निकाला जाता है। तो उस वजह से वो वाटर लेवल जो है ज़मीन के अंदर का वो कम हो रहा है। नेक्स्ट है मैनेजमेंट ऑफ वाटर, जल का प्रबंधन। मैनेजमेंट वो अच्छे से नहीं होती है। जैसे पानी की सप्लाई होती है पाइप से, तो वो जितना सप्लाई किया जाता है वो पूरा का पूरा लोगों के घरों तक नहीं पहुंचता है। बीच में कहीं से पाइप फट गई, ख़राब हो गई, तो वहाँ से रिसता रहता है, निकलता रहता है। तो इस वजह से भी पानी की बर्बादी होती रहती है। तो उस कमी को पूरा करने के लिए फिर ज़मीन से लोग निकालते हैं पानी, तो उस वजह से भी भौमजल स्तर जो है, वाटर टेबल, इसका डिप्लीशन हो रहा है, अवक्षय हो रहा है, कमी हो रही है उसके लेवल में। तो इस तरह से ये पॉइंट्स हैं जिससे हमारी ज़मीन के अंदर का पानी में कमी हो रही है और पानी का बहुत संकट पैदा हो रहा है। तो इसको बचाने के लिए, पानी को बचाने के लिए हमारी भूमिका, हमारा रोल बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि हम ही इस्तेमाल कर रहे हैं, हम ही उसको कम कर रहे हैं, तो उसको बढ़ाना, उसको ठीक रखना भी हमारी जिम्मेदारी है, ताकि आने वाली जनरेशन्स को भी पानी की कमी से ना जूझना पड़े। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं? फर्स्ट है रेन वाटर हार्वेस्टिंग, वर्षा जल संग्रहण। सारा का सारा पानी जो हमारे पास मिलता है फ्रेश वाटर, वो बारिश की वजह से ही आता है। तो बारिश का पानी जो है वो वैसे ही बहकर बर्बाद ना हो जाए, बहकर वो दोबारा समुद्र में मिल गया, फिर से खारा हो गया, तो वो इस्तेमाल करने लायक नहीं रहेगा। तो उसका हमें संग्रहण, हार्वेस्टिंग करनी चाहिए, उसको इकट्ठा करना चाहिए। तो किस तरह से कर सकते हैं? तो उसको आप इस तरह से देख सकते हैं कि हम अपने घर की छत जो है उसमें पाइप कनेक्ट कर सकते हैं और नीचे टैंक रख सकते हैं ज़मीन के अंदर, जिससे वो पानी जो है बारिश का वो उस टैंक में इकट्ठा होता रहेगा और उसको हम पंप की हेल्प से फिर छत में टैंक रख कर उसमें चढ़ा सकते हैं और उसको यूज़ कर सकते हैं हम गार्डनिंग में, पेड़ पौधों को पानी देने में, टॉयलेट्स में यूज़ कर सकते हैं, कार वॉश, इस तरह के कामों में हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
और फिल्टर करके वो पीने के काम भी आ सकता है। तो इस तरह से हमें रेन वाटर हार्वेस्टिंग की ज़रूरत है। इसी तरह से रेन वाटर हार्वेस्टिंग का एक और तरीका है, ये बावड़ी टाइप बनाकर। तो इस तरह से जब बनाया जाता है, बारिश का पानी सारा इसमें इकट्ठा होगा और इकट्ठा होकर फिर वो धीरे धीरे ज़मीन के अंदर रिसता रहेगा, तो वो बहेगा नहीं, वहीं पर इकट्ठा है और ज़मीन के अंदर जा रहा है। उससे अंदर जो groundwater टेबल है उसका लेवल बढ़ेगा, तो भौमजल स्तर बढ़ेगा, इससे ज़मीन के अंदर का पानी बढ़ेगा। तो ये है रेन वाटर हार्वेस्टिंग, वर्षा जल संग्रहण। उसके बाद सेकंड पॉइंट है ड्रिप इरिगेशन, ड्रिप सिंचाई। ड्रिप होता है बूंद बूंद करके सिंचाई करना, जो खेती बाड़ी के लिए पानी इस्तेमाल होता है सिंचाई करने के लिए। तो अगर हम डायरेक्ट ऐसे ही अगर पाइप लगा दें, पाइप से पानी डालना शुरू कर दें, तो वो ऊपर से पानी बहुत ज़्यादा उसमें से वेस्ट हो जाता है, बह जाता है और गर्मी की वजह से सूख भी जाता है। तो पानी वेस्ट ज़्यादा होता है, पौधों को कम मिलता है। तो उस वेस्टेज से बचने के लिए हम ड्रिप इरिगेशन कर सकते हैं। तो ड्रिप इरिगेशन क्या है, इस तरह से की जाती है। इसमें जितने भी हमने पौधे लगाए हैं उसमें हर एक पौधे तक पाइप से पानी पहुंचाया जाता है। तो पाइप की पूरा लाइन बिछाई जाती है, जैसा आप यहाँ देख सकते हैं डायग्राम में। और इस पाइप में बीच बीच में छोटे छोटे छेद होते हैं, जहाँ जहाँ पौधा है उसके पास। तो जैसे यहाँ नीचे वाली फिगर में आप देख सकते हैं, तो ये पौधा है, इसके पास यहाँ पर ये छोटे छोटे छेद होते हैं जहाँ से बहुत धीरे धीरे बूंद बूंद करके यहाँ पौधे के पास ये पानी ड्रॉप बाय ड्रॉप गिरता है। इसे हम कहते हैं ड्रिप। तो यहाँ पर ये ड्रिपिंग हो रही है और इससे सिंचाई हो रही है। इससे क्या होता है कि पौधे को जड़ को डायरेक्ट पानी मिल जाता है, एक्स्ट्रा पानी देने की ज़रूरत नहीं होती, तो इससे पानी की बहुत ज़्यादा बचत हो जाती है। तो इस तरह से ये हमें करने की ज़रूरत है, ड्रिप इरिगेशन का इस्तेमाल करें, ड्रिप सिंचाई का, तो पानी की काफ़ी बचत हो सकती है। और क्या कर सकते हैं हम, minimise the use of water, जल का सदुपयोग कर सकते हैं हम। पानी जो है कहीं भी खुला नल देखें हम, नल खुला छूटा हुआ है तो उसको बंद कर दें, पानी का कम से कम इस्तेमाल करें। जैसे हम ब्रश करते हैं, हाथ धोते हैं, तो लगातार पानी चला हुआ छोड़ देते हैं, जब तक ब्रश कर रहे हैं तब तक नल चला हुआ है, तो उससे पानी बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाता है। तो उसकी जगह हम कर सकते हैं कि मग में पानी लें या फिर नल बंद कर दें और जब ज़रूरत हो तभी नल चलाएं। तो इस तरह से हम पानी की वेस्टेज से बच सकते हैं। पानी का सदुपयोग करेंगे तो पानी बचेगा। तो इस तरह से हर एक एक्टिविटी में हमें ध्यान रखना चाहिए कि हम पानी का कम से कम इस्तेमाल करें और वेस्ट ना हो। तो अगर हम इतना काम कर लेते हैं तो पानी की जो कमी है उससे हम बच सकते हैं। तो यही था इस चैप्टर में। हमने इस चैप्टर में क्या क्या थे वो मेन पॉइंट्स यहाँ पर देख लिए। इसके अलावा जो है आपने बुक में जितना भी इस चैप्टर के बारे में लिखा हुआ है वो अपने आप पढ़ना है और उसको समझने की कोशिश करनी है इस वीडियो के साथ। और उसके बाद आप इस चैप्टर को समझ के इसकी एक्सरसाइज भी आसानी से कर सकते हैं। तो क्वेश्चन आंसर्स भी आप करने की कोशिश कर सकते हैं और जब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे तब इसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे ही। तो आज के लिए इतना ही, thank you. Next video में मिलते हैं। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you.